Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग ले लेकर आई हूँ बिल्कुल ढाबे वाली Egg curry, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होता है सिर्फ घर के कुछ मसालों से। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो हमने यहाँ कुछ अंडे लिए हैं जिसे बॉयल कर लिया है और इसे चाकू से अच्छे से थोड़ा-थोड़ा करके कट कर लेंगे, जिससे कि हमारा मसाला और नमक इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो सके। बिल्कुल ऐसे ही सारे अंडे को कट कर लेते हैं। तो लीजिए मैंने कर लिया कट। अब इसमें डालते हैं एक छोटी चम्मच नमक, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च। अब सबको अच्छे से मिक्स करते हैं जिससे हमारा नमक, हल्दी, मिर्ची अच्छे से अंडे में मिक्स हो जाए। तो लीजिए हमने मिक्स कर लिया। अब चलिए एक पैन बिठाते हैं और इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालते हैं। ऑयल के अच्छे से गर्म होने के बाद इस सारे अंडे को डालकर उसे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भूनते हैं। तो हमने इसे लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए भून लिया। अंडा हमारा अच्छे से फ्राई हो गया। इससे ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है, बस सारे अंडे को हमें निकाल लेना है। तो हमने निकाल लिया सारे अंडे को। सेम पैन में थोड़ा तेल और डालते हैं और एक तेज़पत्ता, एक छोटी दालचीनी, दो लौंग, दो छोटी इलायची और एक छोटी चम्मच जीरा डालकर अच्छे से भूनते हैं। जब जीरा अच्छे से चटक जाए तो उसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप करके रखा है, उसे भी काट कर अच्छे से भूनते हैं। तो प्याज को हमने लगातार चलाते हुए भून लिया। प्याज हमारा लाइट ब्राउन हो गया है। अब इसमें डालते हैं मसाला, जिसमें दो चम्मच मैंने डाला है अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। इसे भी प्याज के साथ अच्छे से भून लेते हैं। जब ये भून जाए तब इसमें डालते हैं हाफ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और हाफ चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। सारे सूखे मसालों को भी अच्छे से भून लेते हैं। जब ये भून जाए अच्छी तरह से उसमें डालते हैं टमाटर की प्यूरी, जहाँ मैंने दो टमाटरों को अच्छे से मिक्सी में पेस्ट बना लिया है। आप चाहे तो यहाँ काट कर भी डाल सकते हैं। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक कर एक से दो मिनट के लिए मसालों को भुनने देते हैं। तो लीजिए दो तीन मिनट हमने इसे भून लिया। मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। तो अब इसमें मैं डालूंगी चार हरी मिर्ची, जिसे मैंने बीच से काट के रखा है, और हाफ चम्मच चीनी। इसे भी मसालों के साथ एक दो मिनट के लिए भूनते हैं। तो लीजिए मसाला हमारा भुन गया। अब इसमें डालते हैं एक कप पानी और पानी डालकर मसालों को अच्छे से भूनते हैं और इसमें उबाल आने का वेट करते हैं। तो लीजिए ग्रेवी हमारा उबलने लगा। अब एक एक करके बहुत ही सावधानी से सारे अंडों को इसमें डालते हैं और उसे बहुत ही सावधानी से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करते हैं।
सबको अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे पकने देते हैं।
हमने अंडे को पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे इसे पका लिया तो हमारा andacurry बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा कलर आया है और खाने में भी काफ़ी लाजवाब बना है। बस लास्ट में इसमें डालते हैं थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और ढेर सारा हरा धनिया। सबको अच्छे से मिक्स करते हैं और इसे मिक्स करने के बाद हमारे ग्रेवी तैयार हो गई है। फ्लेम को करते हैं ऑफ और चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छा, बहुत ही स्वादिष्ट हमारी Egg curry बनकर तैयार हो गई है, बिल्कुल ही घर के मसालों से। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं और बताएं आपको ये कैसी लगी। इसे आप चावल के साथ भी खा सकते हैं और रोटी, पराठा, नान जिसके साथ खाना चाहते हो वो सबके साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं, बताएं आपको ये कैसी लगी। अगर पसंद आई होगी तो मेरी रेसिपी को लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.